18 जून को नॉर्थ अटलांटिक समुद्र में एक छोटी सी पनडुब्बी, जिसे एक छोटी सबमरीन भी कह लीजिए, उसे पानी में उतारी गई। दरअसल उसे 12,000 फीट पानी में गहराई में जाना था, इसलिए उसके दो घंटे का वक्त लग सकता था। दो घंटे के ज्यादा वक्त बीत जाने के बाद उसका संपर्क टूट गया। ऐसे में जिस पनडुब्बी को पानी में उतारा गया था उस कंपनी ने एक डिस्ट्रेस कॉल जनरेट की। अमेरिकी कोस्ट गार्ड को इस मामले में जानकारी दी गई कि एक पनडुब्बी है जिसके अंदर पांच लोग सवार हैं, वो नामी पांच लोग हैं और उनका कोई संपर्क नहीं हो पा रहा। उसके बाद अमेरिकी कोस्ट गार्ड ने अपने सहयोगी कैनेडियन कोस्ट गार्ड और यूके कोस्ट गार्ड को भी इस मामले में जानकारी दी और फिर वहां से शिप्स रवाना हुए। वो तस्वीरें दिखा देता हूं। दरअसल ये पनडुब्बी की तस्वीर है जो अंदर की, और पानी में किस तरीके से इसको जाना था, क्या कुछ करना था, वो उसके बाद की कहानी हम आपको एक के बाद एक बताएंगे सिलसिलेवार तरीके से। देखिए, ये पनडुब्बी इस तरीके की होती है जिसको ये आगे का हिस्सा देख रहे हैं वो अभी इससे छोड़ अलग किया जाता है, उसके बाद इसको पानी में उतारा जाता है। उसको 12,000 फीट यानी लगभग 4,000 मीटर जितना उसको नीचे जाना था और उसके बाद स्थिति यह हुई कि इसका संपर्क टूट गया। उसके बाद जो एरियल सर्वे जो कहें हम लोग, वो शुरू किया गया कोस्ट गार्ड, अमेरिकी कोस्ट गार्ड और कैनेडियन कोस्ट गार्ड की ओर से। ये एरियल शॉट्स वहां से लिए गए कि दरअसल इसका लोकेशन कहां पर मिलता जा रहा है। यहां पर देखिए आप, शिप्स भी जा रही है, चाहे वो यूके कोस्ट गार्ड का हो या अमेरिकी कोस्ट गार्ड, चाहे कैनेडियन कोस्ट गार्ड का। तो लगातार उस पनडुब्बी का जो लोकेशन है वो उसको मायने रखा गया और उसके इर्द गिर्द उस पनडुब्बी का संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन वहां पर नहीं मिल रहा था। ये तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं कि किस तरीके से उसको ट्रेस करने की कोशिश की गई। अब उसको अब मैं जो वॉल पर किस तरीके से जो जो पनडुब्बी थी उसका नाम था पोलार प्रिंस, और पोलार प्रिंस को किस तरीके से दरअसल ये वॉल पर ये अलग अलग जहाजों के नाम हैं, आप देखिए। और यहां पर नजर लगाइएगा, आपको यहां अटलांटिक आपको दिखेगा, वो अटलांटिक और डीप एनर्जी है। दरअसल अटलांटिक की आप जो शिप देखें, ये अटलांटिक मर्लिन वो दरअसल कैनेडियन शिप है, वो वहां पर जा रहा है। और इस जगह पर आप नजर लगाए पोलार प्रिंस, यानी वो पनडुब्बी जो छोटी वाली थी उसका नाम पोलार प्रिंस है, और पोलार प्रिंस का लोकेशन ये मिला। और ये लोकेशन कौन सा था? ये लोकेशन जहां पर 111 साल पहले टाइटैनिक जहाज जहां पर डूबा था, बिल्कुल उस जगह का था। यानी टाइटैनिक जिस जगह पे डूबा है इसी जगह पर ये पनडुब्बी अंदर चले जाना और पांच लोगों का संपर्क न होना, ये अमेरिकी कोस्ट गार्ड के लिए भी चौंकाने वाला था। उसके बाद जब सर्च ऑपरेशन और बाकी सब हुआ और ये पता चल गया तो वहां से डेब्रिज बरामद की गई। वहां से नीचे से कैनेडियन जो कोस्ट गार्ड है उन्होंने ये डेब्रीज वहां से बरामद की। दरअसल हुआ क्या वहां पर? हुआ दरअसल ये था कि जो ये पनडुब्बी है वो पनडुब्बी ये टाइटैनिक टूरिज्म के नाम पर जो टूरिज्म शुरू किया गया था उन 111 साल पहले ही 1912 में लगभग 14-15 अप्रैल के आसपास जो टाइटैनिक जहाज डूबा था उस जगह पर जिसका मलबा देखने के लिए टाइटैनिक टूरिज्म शुरू किया गया था। और वो टाइटैनिक टूरिज्म शुरू किया गया, उसमें ये पनडुब्बी जो ओशन गेट नाम की एक निजी कंपनी है, वो ओशन गेट नाम की निजी कंपनी ने ये शुरू किया था। एक छोटी सी कैप्सूल जिसे कह लीजिए, वो पनडुब्बी के फॉर्म में होता है और उसके भीतर ये देखिए उसका जो डेब्रीज है वो उसको बाहर निकाला गया था। तो ये इसकी तस्वीर है और ये बताता हूं मैं आपको कि किस तरीके से, और कोस्ट गार्ड ने फिर ट्वीट भी किया। कोस्ट गार्ड ने उस दिन का जो ट्वीट था उसका, वो अमेरिकी कोस्ट गार्ड के यहाँ पर देख लीजिए, उन्होंने अपडेट दिया है यहाँ पर कि remotely operated vehicle discovered a debris field Thursday approximately one thousand six hundred feet of the bow of the Titanic, यानी टाइटैनिक जो जहाज था उसके इर्द गिर्द में ये डेब्रीज इसकी बरामद की गई है। और टाइटैनिक को दरअसल देखने गए थे, टाइटैनिक का जो मलबा है उसको देखने गए थे। तो ओशन गेट नाम की एक जो कंपनी है उस कंपनी के मालिक ने ये शुरू किया था और ये लगभग चौथी उनकी जो कहे कि ये टूर थी वहां पर अंदर जाने की, जो प्रोफेशनल तौर पर सबको अलाउ किया जाता है। तो हाल ही के दिन में ये चौथी उनकी टूर थी और उसके बाद ये टाइटैनिक की जो डेब्रीज देखने के लिए जो कैप्सूल गई या जो सबमरीन गई वहां पर छोटी वाली पनडुब्बी, उसका कोई संपर्क नहीं हो पाया और उसमें जो पांच लोग थे वो पांच लोगों की मौत हो गई। अब वो पांच लोग कौन थे ये भी हम आपको तस्वीरें दिखाते। ये पांच लोग बहुत नामी लोग हैं और उसमें भी अब अगर आप देखें तो पहला नाम है पॉल हेनरी का। ये पॉल हेनरी कौन है? तो पॉल हेनरी है वो टाइटैनिक जो शिप डूबा था 1912 में, उस समय से उसके ऊपर रिसर्च लगभग 30 से 35 साल जितना उनका अनुभव इस मामले में रहा और रिसर्च काफ़ी उन्होंने गहरा किया था। तो वो भी इस जो कैप्सूल पनडुब्बी कहें उसके भीतर थे। उनकी इसमें मौत होने का उन्होंने ऑफिशियल अनाउंसमेंट अमेरिकी कोस्ट गार्ड की ओर से किया गया। ये तस्वीर देख रहे हैं वो शहजादा दाऊद, यानी ये पाकिस्तानी बिलियनर कहें वो है और वहां पर वो गए थे अपने बेटे के साथ। ये हैं सुलेमान दाऊद जो उनका बेटा है, उन्नीस साल का बेटा है। साथ ही में ये जो शख्सियत है जो आप नाम देख रहे हैं, ये सटन रश, ये स्कॉटन रश है, वो उन्होंने अपने ही ये जो ओशन गेट नाम की जो कंपनी बनाई, जिन्होंने ये टाइटैनिक टूरिज्म शुरू किया था, वो टाइटैनिक टूरिज्म की ये ओनर हैं और वो इससे पहले अपनी पत्नी विंडी के साथ दो बार वहां पर टाइटैनिक जो टूरिज्म है उसको देख कर आए, वो मलबे को देख कर आए, नज़दीक होकर देख के आए। दरअसल वहां पर क्या कुछ छिपा है। 111 साल पहले जो त्रासदी हुई थी उस समय पर इतनी बड़ी, वहां पर पंद्रह सौ से ज़्यादा लोग वहां पर मारे गए थे उस जहाज में जब डूबा तब सात सौ बारह से ज़्यादा लोग बच भी गए थे उसमें, लेकिन उसमें जो लोग थे वो काफ़ी रिच थे। तो उस समय क्या क्या स्थिति थी वो देखने के लिए इन टूरिज्म शुरू किया था। वो एक स्कॉटिश रश है। और ये जो शख्सियत आप देख रहे हैं ये भी काफ़ी नामी शख्सियत, मिलियनर है यूके के।
हरीश होल्डिंग ये है। और इतने ये पांच लोग उस समय वहां पर थे। अगर वो कैप्सूल की बात की जाए, जो सबमरीन थी, छोटी सबमरीन जिसकी मैं आपको तस्वीर भी अभी दिखा रहा हूं, ये छोटी सी सबमरीन की आप तस्वीर देखें तो और पता चलेगा आपको। ये सबमर्सिबल जिसे भी कहते हैं, ये सबमर्सिबल को अगर आप मैं उसका जूम इन करके आपको दिखाऊं, देखिए ये सबमर्सिबल है, वो दरअसल 20 फुट आप कह लीजिए, ये इसकी जो चौड़ाई लंबाई जिसे कहें वो 20 फुट जितनी है, चौड़ाई है लगभग 10 फुट जितनी होती है और उसकी थिकनेस ऊपर ही होती है वो 5 सेंटीमीटर जितनी होती है। यानी फिर इसको अलग से छोड़ दिया जाता है। ये दरअसल दो बलून होते हैं, वो बीच तक ले जाते हैं और उसके बाद उसको छोड़ दिया जाता है। उसके साथ मैसेजेस से संपर्क में रखा जाता है, सैटेलाइट कम्युनिकेशन उनका चालू होता है और स्टारलिंक से कनेक्शन मिल पा रहा था, जिसके चलते नीचे उनका संपर्क हो रहा था। लेकिन 18 जून को जब गए उसके बाद से दो घंटे बाद ही संपर्क टूट गया। दरअसल ये जो टाइटैनिक टूरिज्म शुरू किया इस पनडुब्बी में, उसमें दरअसल आठ घंटे का वक्त लगता है। दो घंटे आपको जीरो से लेके यानी पानी की सतह से लेके, अभी ये पानी की सतह पर है और पानी की सतह यानी जो डेब्रिज गिरी है टाइटैनिक की वो लगभग बारह हजार फीट नीचे है। तो ऐसे में नीचे बारह हजार फीट जाने के लिए दो घंटे का वक्त लगता है। दो घंटे का वक्त आपको आने के लिए लगता है और चार घंटे आपको इर्द गिर्द वहां पर ये घुमाते हैं डेब्रिस के लिए, क्या क्या कीजिए है क्या क्या नहीं है वो सारा कुछ देखते हैं। और इसके लिए दो करोड़ से ज्यादा रुपये के चार्ज लिए जाता है और उस पर सारे पेपर पर लिखा भी जाता है, सारे टर्म्स कंडीशन पर कि इसकी जो भी जोखिम रहेगा वो मेरे नाम पर होगा, इसलिए कोई जिम्मेवार, यानी सारी जो फॉर्मेलिटीज है पेपर की वो सारी की जाती है। पर केवल चार घंटे का वो डेब्रिस या टाइटैनिक टूरिज्म देखने के लिए एक सपना था और ये पांचों लोग वहां पर गए नीचे, लेकिन फिर वापस नहीं आ पाए। और वहां पर ये चूंकि अब सवाल उठे कि वो जगह क्या मनहूस है, वो जगह का आपको मैं कुछ लोकेशंस भी दिखाता हूं। दरअसल टाइटैनिक डूबा था कहां, पहले आपको मैं ये टाइटैनिक की तस्वीर, पुरानी तस्वीर दिखा देता हूं। ये टाइटैनिक उन्नीस सौ ग्यारह में जब साउथहैम्पटन से न्यूयॉर्क के लिए निकला था, यूके से न्यूयॉर्क के लिए, अमेरिका के लिए निकला था, और उस समय का सबसे बड़ा जहाज के तौर पर, काफी रिच जहाज के तौर पर इसको देखा जाता था। कहां पर डूबा था वो अगर मैं आपको चीजें, चीजें बता देता हूं तो यहां पर देखिए, आपको तस्वीरें मैं ये भी दिखा देता हूं। तो उस समय सबसे बड़ा जहाज के तौर पर इसे देखा जाता था। तो ये आपने देखी और अब आपको ये चीज, सारी चीजें मैं दिखा रहा हूं कि कैसे वहां पर स्थिति बनती गई। और यहां पर देखिए, ये आप आएगा तो ये मैं आपको लोकेशन दिखाता हूं। दरअसल टाइटैनिक डूबा था कहां पर, ये अगर आप देखें, ये टाइटैनिक, ये जो जगह है आपको, ये जो जगह दिख रही है आपको, एग्जैक्ट उस लोकेशन पर टाइटैनिक डूबा था, यानी साउथहैम्पटन। यहां पर अगर आप यूके से देख लीजिए, ऊपर की तरफ आप यूके आएंगे यहां पर, तो ये यूके के पास जाएंगे, तो यूके से जब आ रहे थे और इनको न्यूयॉर्क की ओर लिए जाना था, उस समय पर इस जगह पर, यानी न्यूयॉर्क यहां पर है, यहां से न्यूयॉर्क है, अगर आप देखें तो ये जगह पे देख, यहां से न्यूयॉर्क और न्यूयॉर्क के लिए आना था, और उसी समय पर इस जगह पर, ये रेड लाइन आप जहां पर देख रहे हैं, इसी जगह पर टाइटैनिक रात को टकराया था।
बाईस लोग टाइटैनिक में सवार थे, जिसमें से लगभग चौदह लोगों ने अपनी जान गंवाई थी और 721 लोगों को बचाया गया था। तो ये टाइटैनिक का उसके बाद चूंकि बहुत चर्चा रही थी कि यूके के बहुत रिच लोग वहां पर पहुंचे थे और फिर वो उस जहाज में सवार थे और वो कभी न्यूयॉर्क पहुंच ही नहीं पाए। तो उस समय क्या क्या स्थिति थी वो जानने के लिए टाइटैनिक टूरिज्म शुरू किया था गया। लेकिन उसी जगह पर, इस जगह को अब एक मनहूस डॉट के तौर पर माना जाता है कि क्या इस जगह से गुजरना खतरे से खाली। और ये जो घटना हुई ये बिल्कुल यही दिखाता है कि जो व्यक्ति वहां पर देखने गए उनकी वहीं पे मौत हो गई। तो ये तस्वीरें बताते हैं हम आपको जिससे अंदाजा लगा। और ये तस्वीरें उसी जो छोटा जो जिसे कहें सबमरीन, वो सबमरीन है जिस आजकल काफ़ी चर्चा में है कि वहां पर दो घंटे या कहें कि चार घंटे का वक्त बिताने के लिए दो करोड़ से ज़्यादा का फीस इन्होंने दिया, लेकिन पांचों लोग कभी वापस ही नहीं लौट पाए।